खबर हर्मान गट से है जहां जिला प्रभारी मंत्री और आपदा प्रबंदन एम सहे दा प्रशास निक सुधार वस्तमन वियस संके के विभाग एवं निती नर्धारन प्रखोष्ट मंत्री गोविन राम में इकबाल ने नहर पहांच करी यहां के सामुदा एक सास्ते के आतरगत 55,00,00,000,000 की लागत से भादरा रोड से राज के उच्छ परातमिक विध्यालिया धाने इस सिखान तक बनने वाली डामर रोड एम मुख्यमंत्री बजट घुष्टना के अंतरगती 43,00,000 की लागत से बनने वाली डामर रोड का शेलया नास किया सम्मोधित करते हुए जिला प्रभारी मंत्री गोविन राम में इगवाल ने कहा कि नाहर की जंताज ने जिस विधायक को चुना वह अपनी बात मजबूती के साथ रखते हैं मुख्य मंत्री के भी लाडले विधायक है और अपने विधानसमाश शिक्तर में विकास कारे करवाने में अग्रणी है विधायक अमिज चाचान ने पिछले तीन सालों में अपने विधान समा शिक्तर में इतने विकास कारे करवाये हैं जो पिछले तीन सालों में नहीं हुए साथ ही कहा कि शिक्षा वस्वास्ते के शेक्तर में दिया गया द्यान वस्तायूग सबसे बड़ा है शिक्षा के विनाविका संभव नहीं है जो पढ़ेगा वा आगे बढ़ेगा नहर शेक्तर में भामा शाहू ने शिक्षा वस्वास्ते की शेक्तर में दान देकर अनूठी मिसाल कायों की है इस मौकी पर आया जित कारेकरम के अध्रिक्षदान नहर विधायक अमिचाचान ने की की वेश्द चानकारी कुए कहा थो कि भारत का पहला इंहरी पानी चोरी रोकने को लेकर अलग से थाना खोला गया खालों का निर्मार्ड़ को जो-्रोका हुआ थ। उसे नहर भाधरा शिक्तर में फिर शुरू करवाया गया उन्हें शिक्तर के भामाशाहों विहानी वस्तावाल परिवार कवा आभार जतते वे काहा कि विहानी परिवार नहीं है स्कुल कॉलेज रित्यादे की निर्माण में बड़ा योगदान दिया है आप देख रहों कि जो तीनों जो मुखे मंदरी जो ने बजट पेश किये थे विकास की दरश्टी से रिकोर्ट तोर बजट थे यहाँ कॉलेज भी खोले गएं सडकों के लिए भी बारी बजट दिया गया है जल मिशन के तहट गांगांग के अंदर घर तक नल पहुंचाने के लिए करण रुपे जो है बजट देने का काम हुआ है नेहरों की मरमत के लिए कार्य हुआ है कोरोना का परबंद पूरे हिंदूस्तान में सबसे अच्छा जो उसका व्यवस्ता हुई है जिसकी केंदर सरकार हमारी विरोधी होते वे भी परसंशा करती है कि कोरोना में मुखे मंतरी जी का जो परबंदन था वो बहुत जबरदस था घर घर दुआई पुंचाई हमने विधाय कोस से भी बहुत जगे जो एमूलेस दी गई है और गवर्मेंट की तरफ से जगे जगे ऑक्सिजन प्लांट लगे है आपके सामने डामर की सडके नहीं बुन रही है और अब भी जो बजट आएगा वो भी बहुत रिकोर्ट तोड़ बजट होगा विकास की दरश्टी से